खारत माता की जए खारत माता की जए साथियों आपका ये होसला आपका शावरिय और माभारती के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुलनिया है आपकी जिवर्ता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्तितियों में जिस उंचाई पर आप माभारती की धाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे बिश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उंचाई से भी उंचा है जहां आप तैनाथ है आप का निश्चा है उस गाटी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कदों से नाब दें आपकी भुजाए उन चट्टानों जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ति आस पास के परवतों जितनी अटल हैं आज आपके बीच आकर मैं इसे महसूस कर रहां साक्षान अपनी आँखों से इसे देख रहां साथियों जब देश की रख्षा आपके हाथों में हैं आपके मजबूत इरादों में हैं तो एक अटूट विश्वास है ज़र मुझे नहीं पूरे देश को अटूट विश्वास है और देश निश्चिंद भी है आप जब सरहद पर टटे हैं तो यही बात परतेख देश वासी को देश के लिए दिन रात काम करने के लिए प्रेवित करती है आत्म दिर भर भारत का संकल्प आप लोगों के कारण आपके त्याग पलिदान पुर्शाद के कारण और मजबूत होता है और अभी जो आपने और आपके सांथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में यह संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला फोजियों को भी देख रहा है युद्ध के मैदान में सीमा पर ये दर्श अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जय बोल कलम आज उनकी जय बोल तो मैं आज अपनी वानी से आपकी जय बोलता हूं आपका अभिननन करता हूं मैं गलवान गहाटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनह स्रद्धाजली अर्पित करता हूं इनमें पूरत से पस्चिन से उत्तर से दस्चिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौर्य दिखाते थे उनके पराकरम उनके सिहनात से धर्ती अब भी उनका जयकारा कर रही है आज हर देशवाजी का सीर आपके सामने अपने देश के भी सेनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक होकर के नमन खरता है आज हर भारतिय की चाती आपकी वीरता और पराकरम से फुली हुई है साथ्यों सिंदू के आशिरवाज से ये धर्ती पुन्य हुई है बीर सपुतों के शावरी और पराकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुई है लेख लग्दाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर जोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंक्याड पत्थर भारतिय साइजिकों के पराक्रम की गवाही देते हैं 14 कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है तुरिया ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथाएं गर गर में गुंज रही है और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वोई देखी हैं और आपकी फ्यूरी भी साथियों लग्दा का तो ये पूरा हिस्सा ये भारत का मस्तक है एक सो तीस करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है ये भूमी भारत के लिए सर्वस्वत्याग करने के लिए हमेशां तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत पगुला रिंग पुछे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है ये रिंग पुछे के ही उनी के कारण जिन्होंने दुश्बन के नापाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंग पुछे के गुवाई में यहां अलगाव पदा करने की हर साजीश को लद्दा के राष्ट भक्त जन्ता ने नाकाम किया ये विनी के प्रेरक प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाक स्काउट नाम से इंफंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दाक के लोग हर स्थर पर चाहे वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तक रहो राष्ट को ससक्त करने के लिए अद्भूत योगलान दे रहे साथियों हमारी यहां कहा जाता है खडगेन आक्रम्य बंजी तहा खडगेन आक्रम्य बुन्जी तहा बीर भोग्या वसुंद्रा यानी बीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं ये धर्ती बीर भोग्या है बीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरक्षा तो हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमाले जितना ही ऊंचा है ये सामर्थ और ये संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर ये साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हम लोग को अत्याचारों का मुह तोड़ जवाब दिया है हम और ये अमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसूरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन चक्रधारी कृष्ण को भी आदर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंडा से हर आकर्मन के बाद भारत और ससक्तव करूब रहा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई स्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांती की पूर्वशर्ट होती है भारत आज जल थल नग और अंत्रिक्स तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्ष्य मानव कल्यान ही है भारत आज आदुनिक अस्त्र सस्त्र का निर्मार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्र का निर्मार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व युद्ध को अगर हम याद करें विश्व उद्ध हो या पिर शांती की बात जब भी ज़रुद्पड़ी है विश्व ने हमारे वीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानव तक इंसान योग की हुमेनिती की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की इस मही महान संस्कृति को स्थापिट करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत तिर्वल्लुवर्जी ने सैंक्लो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांड़ वड़ी चेलव तेकुम येना नानगे येमं पड़ाई कह यानी सावर्य सम्मान मर्यादा पुर्ण ब्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गूं किसी भी देश की सेना का प्रतिक्व होते हैं भारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारबाद का यूग समात हो चुका है ये यूग विकासवाद का है तेजी से पदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है विकासवाद के लिए ही आउसर है और विकासवाद ही बविश्य का आधार भी है बीती शतारदियों ने बीती शतारदियों में विस्तारबाद ने ही मानवता का सबसे जादा ही त्या मानवता को विनाज करने का प्रास किया विस्तारबाद की जीत जब किसी पर सवार हुई है उसने हमेशा विश्व शांति के सामने खत्रा पैदा किया और साथ्यों ये न भुले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकतें मिद गई है या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तार वाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वाद को समर्पित है और विकास की खुली स्परधा का स्वागत कर रहा है साथियों जब जब मैं राष्ट रक्षा से जुड़े किसी निल्डे के बारे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का समर्ण करता हूँ जब भी मैं राष्ट रक्षा के विशे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का समर्ण करता हूँ पहली हम सभी की भार्त माता जब मैं दो माताओं का समर्ण करता हूँ पहली हम सभी की भार्त माता और दूसरी बेवीर माताओं जिनोंने आप जैसे प्रवाक पराक्रमी योद्दाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का समर्ण करता हूँ मेरे नेरे की कसोडी यही है इसी कसोडी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भार्त माता की सुरक्षा को देश सर्वोच प्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आधुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ध्यान देते रहे हैं अब देश में बॉर्डर इंफ्रस्ट्रेक्चर पर खर्च करीब करीब तीन गुनात कर दिया गया जाए इससे बॉर्डर इरिया डेवलप्मेंट और सीमा पर सड़के पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग ये भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुंचता है साथियों सेनाओं में बहतर समनवय के लिए लंबे समय से जिसकी आशा थी वो चीफ आप डिफेंस स्टाप के पत का गठन करें की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान वन रैंक वन पैंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरेस से लेकर सिख्षा तक की सही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साथियों भगवान गौतम बुन्त ने कहा है साहस का संबंध प्रतिबद्धता से हैं कन्विक्षन से हैं साहस करुणा है साहस कंपेशन है साहस वो है जो हमें मिर्भीक और अडीक होकर सत्त के में पक्ष में खड़े होना सिखाएं साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों देश के वीर सपूतों ने गलवान गाटी में जो अदम्या साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकाश्टा है देश को आप पर गर्व है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे आईटी बीपी के जमान हो बीएसेट के साथी हो हमारे बियारों और दूसरे संग्टनों के जमान हो मुश्किन हालात में काम कर रहें इंजीनियर हो स्रमीक हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिलाकर माभारती की रक्षा के लिए माभारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेत आपदाओं से एक साथ और पूरी दड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं विजय प्राप्त करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस बारत के सपने को लेकर और विशेश रुप से आप सब सरहत पर देश की रख्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपने का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश्वासी भी पीछे नहीं रहेंगे कि मैं आज आपको विश्वाद दिलाने आया हूँ हम एक ससत और आत्मंदिर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जब मिलती है तो आत्मंदिर भर भारत का संकल पर भी और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक बार आप सभी का रवे से बहुत पर अभिनुनर करता हूँ बहुत पर दनिवाद करता हूँ मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए बहुत पर भारत करता हूँ